गुड मॉर्निंग स्टूडेंट अभी हम लोगों ने इसके प्रीवियस वीडियो में राम लक्ष्मण परशुराम संवाद का एक अवतरण का अर्थ देखा था। इसके रचयिता तुलसीदास के बारे में जाना था और पूरे पाठ का जो संक्षेपण था उसके बारे में जाना था। अब हम लोग बढ़ते हैं अवतरण संख्या दो में। <clears throat> देखिए, पहले पाठ्यपुस्तक की पंक्तियों को देख लीजिए, उसके बाद मैं आपको लिखा दूँगा। लखन कहा, हँसी हमरे जाना। लक्ष्मण ने हंस कर कहा, सुनहु देव सब धनुष समाना। कि सुनिए देव, किनको बोले? परशुराम को। कि सुनिए देव, सब धनुष समान ही है। का क्षति लाभु जून धनु तोड़े। क्या क्षति है, क्या लाभ है, यह मैं नहीं जानता। इस धनुष के टूटने से क्या क्षति हुआ, क्या लाभ हुआ, मैं नहीं जानता। देखा राम नयन के भोरे, राम के देखने मात्र से ही लगा कि यह टूट जाएगा। छुअत टूट रघुपति न दोषु, रघुपति मतलब श्री राम, राम ने तो इसको छुआ और यह टूट गया, इसमें उनका कोई दोष नहीं है। मुनि बिनु काज करिय कत रोसु, मुनि बिना काम के ही आप गुस्सा कर रहे हैं। बोले चितय परशु की ओरा, रे सठ सुनही सुभाव न मोरा। परशु मतलब परशुराम, परशुराम ने अपने फरसे की ओर देख कर कहा कि रे सठ सुने हो, कि रे बालक सुनो, तुम मेरे स्वभाव को नहीं जानते हो। बालकू बोली बधौ नहीं तो हो, मैं तुम्हें बालक समझकर तुम्हारा वध अभी तक नहीं कर रहा हूँ। केवल मुनि जर जान ही मोही, तुम मुझे केवल सामान्य मुनि समझते हो। बाल ब्रह्मचारी अति कोही, कोही माने क्रोधी, मैं बाल ब्रह्मचारी अत्यंत क्रोधी स्वभाव का हूँ। विश्व विदित क्षत्रिय कुल द्रोही, और पूरे विश्व में विख्यात हूँ कि क्षत्रियों का मैंने नाश किया था। भुजबल भूपि भूमि भूप बिनु किन्ही, मैंने अपनी भुजाओं के बल से अनेक बार भूमि को जीता है। और विपुल बार महिदेन व दिन्ही, अनेकों बार मैंने ब्राह्मणों को दान में दे दिया। सहस्त्र बाहु भुज छेदनी हारा, सहस्त्र बाहु जो कि एक राक्षस का नाम आया था, इसकी हजार भुजाएं थी, सहस्त्र मतलब ही हजार, हजार भुजाओं वालों भुजाओं वाले राक्षस का मैंने वध किया था। परशु बिलोक महिप कुमार, तुम मेरे फरसे को देखो, यह कितना खतरनाक है। मातुहु पितुहु जनी सोच बस करसी मही किशोर, तुम अपने माता पिता के सोच का कारण बन रहे हो मही किशोर, लक्ष्मण के लिए संबोधित हुआ। गर्भन के अर्भक दलन परशु मोर अति घोर, जो बच्चा भी गर्भ में है वह भी मेरे इस फरसे के भय से मौत को प्राप्त हो जाता है। ठीक है, देखिए हम लोग अब इसका अर्थ देखते हैं। शुरुआत है कहाँ से? पैराग्राफ का लखन कहा से लेकर मोर अति घोर तक। ध्यान से देखिए। लक्ष्मण जी ने हंस कर कहा, हे देव सुनिए, हमारे जान में मतलब हमारे समझ में, अर्थात समझने में तो सभी धनुष एक से ही हैं। पुराने धनुष के तोड़ने में क्या हानि लाभ? श्री रामचंद्र जी ने तो इसे नया के धोखे से देखा था, मतलब नया के धोखे नवीन के जैसा, परंतु यह तो छूते ही टूट गया। इसमें रघुनाथ जी का मतलब श्री राम का भी कोई दोष नहीं है। मुनि, आप बिना ही कारण किस लिए क्रोध करते हैं? परशुराम जी अपने फरसे की ओर देखकर बोले, अरे दुष्ट, तूने मेरा स्वभाव नहीं सुना। मैं तुझे बालक जानकर नहीं मार रहा हूँ। अरे मूर्ख, क्या तू मुझे निरा मुनि ही समझता है, जानता है, मतलब साधारण मुनि समझता है? मैं बाल ब्रह्मचारी और अत्यंत क्रोधी हूँ। क्षत्रिय कुल का शत्रु तो मैं विश्व भर में विख्यात हूँ। अपनी भुजाओं के बल से मैंने पृथ्वी को राजाओं से रहित कर दिया और बहुत बार उसे ब्राह्मणों को दे डाला। हे राजकुमार, सहस्त्रबाहु की भुजाओं को काटने वाले मेरे इस फरसे को देख। अरे राजा के बालक, याद रखिए कौन किसको बोल रहा है ये आपको समझना जरूरी है। परशुराम बोल रहे हैं लक्ष्मण को, अरे राजा के बालक, तू अपने माता पिता की चिंता मत बढ़ा। मेरा फरसा बड़ा भयानक है, यह गर्भों के बच्चों का भी नाश करने वाला है। ठीक है, यह था दूसरा अवतरण। अब देखते हैं हम लोग तीसरा अवतरण। देखिए, बिहसी लखनु बोले मृदुबानी, लक्ष्मण जी हंसकर बोले, अहो मुनीसु महाभट मानी, यहो मुनीश्वर, आप अपने को बड़ा भारी योद्धा समझते हैं। पुनि पुनि मोहि देखाऊ कुठारा, बार बार आप मुझे कुल्हाड़ी दिखाते हैं। चहत उड़ावन फूकी पहाड़ू, और अपनी फूंक से पहाड़ को उड़ाना चाहते हैं। यहाँ कुम्हर बतिया को नहीं, कुम्हर बतिया मतलब एक छोटा सा फल, ठीक है, यहाँ कुम्हड़े की कोई बतिया नहीं है। जे तर्जनी देखी मरी जाही, जो तर्जनी उंगली को देखकर मर जाता है, उसी प्रकार यहाँ कोई इतना कमज़ोर नहीं है जो आपके इस कुठार को देखकर डर जाएगा या मर जाएगा। देखी कुठारू सरासन बाना, कुठार और धनुष बाण देखकर ही मैंने कुछ, मैं कुछ कहा सहित अभिमाना, मैंने कुछ अभिमान सहित कहा था। भृगुसुत समुझी जनेऊ बिलोगी बिलोकी, भृगुवंशी समझकर और यज्ञोपवीत, जनेऊ माने यज्ञोपवीत, यज्ञोपवीत देखकर तो जो कुछ कहूँ सहो रिस रोकी। भृगुवंशी समझकर और यज्ञोपवीत देखकर तो जो कुछ आप कहते हैं उसे मैं क्रोध को सहन कर लेता हूँ या सहन करके सह लेता हूँ। देखिए, सुर महिषुर हरिजन अरु गाई, देवता ब्राह्मण भगवान के भक्त, हरिजन मतलब भगवान के भक्त, अरु माने और, गाई मतलब गाय, इन पर हमारे कुल में हमारे कुल में वीरता नहीं दिखाई जाती है, क्योंकि बद्धे पाप अपकीर्ति हारे, इन्हें मारने से पाप लगता है और इनसे हारने पर अपकृति होती है, इसलिए मारता हूँ पाप पड़िय तुम्हारे, इसीलिए आप मारे तो भी आपके पैर ही पड़ना चाहिए। कोटि कुलिस सम वचनु तुम्हारा, देखिए आपका एक एक वचन ही करोड़ों वज्रों के समान है, ठीक है। व्यर्थ धरहु धनु बाण कुठारा, आप तो बेकार में ही धनुष और बाण कुठार लेकर घूमते हैं, ठीक है, आपको इसकी आवश्यकता ही नहीं है। अब देखिए, जो बिलोकी अनुचित केहूँ क्षमहु महामुनि धीर, मतलब हो गया कि हे धीर महामुनि क्षमा कीजिए, ठीक है। यह सुनकर भृगुवंश, अगर मैंने कुछ अनुचित कहा हो तो मुझे माफ़ कीजिए। सुनी सरोस भृगुवंश मुनि बोले गिरा गंभीर, यह सुनकर भृगुवंश मणि मतलब परशुराम जी क्रोध के साथ गंभीर वाणी बोले, ठीक है। तो आज हम लोग तीन अवतरण का अर्थ देखे हैं। नेक्स्ट वीडियो में और तीन अवतरण का अर्थ लिखेंगे, तब जाकर हम लोग का यह अवतरण भाग समाप्त होगा और फिर उसके बाद हम लोग इसका प्रश्न उत्तर देखेंगे और कुछ कठिन शब्दों के अर्थ भी मैं लिखवा दूंगा। इस प्रकार से क्लास टेंथ का अध्याय दो राम लक्ष्मण परशुराम संवाद हम लोगों का समाप्त होगा, ठीक है। धन्यवाद।